Hey guys, welcome back to my channel. So guys, इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप ये हेयर किस तरह से ड्रॉ कर सकते हैं realistic by using charcoal pencil. काफ़ी इजी मेथड है, अगर आप फॉलो करेंगे तो आप ऐसे ही ड्रॉ कर पाएंगे बिल्कुल रियलिस्टिक। और मैं सिर्फ एक ही पेंसिल का यूज़ करूंगा, कैमलिन की सॉफ्ट चारकोल पेंसिल का। सो गाइस let's see. सबसे पहले फोटोग्राफ को जूम करके स्केल का यूज़ करके आप उसकी आउटलाइन ड्रॉ कर लो बिल्कुल एक्यूरेट। फोटोग्राफ को जूम करना है और फिर स्केल से मेजर करके आप आउटलाइन ड्रॉ कर लो, जितना भी बड़ा आपने स्केच ड्रॉ करना है उसके अकॉर्डिंग। मुझे इसकी आउटलाइन ड्रॉ करने में 15 मिनट लगे थे। अब मैं वीडियो को थोड़ा और फास्ट कर देता हूँ। सो गाइस, ये आउटलाइन कंप्लीट हो चुकी है। अब इसको शेड करेंगे। बेसिकली मैं ऊपर से स्टार्ट करता हूँ शेड करना। मैं सॉफ्ट चारकोल पेंसिल का यूज़ कर रहा हूँ कैमलिन की, जो कि सबसे ज़्यादा डार्क होती है। सबसे पहले तो मैं लाइट प्रेशर के साथ शेड करूँगा, ज़्यादा प्रेशर नहीं लगाऊंगा। पहले ग्रेफाइट पेंसिल का यूज़ करके भी हम इसको ड्रॉ कर सकते हैं, बट मैं चारकोल पेंसिल का यूज़ कर रहा हूँ क्योंकि इससे काफ़ी ज़्यादा टाइम बचता है और डार्क वैल्यूज जल्दी शेड हो जाती हैं। सबसे पहले तो मैं इसको नॉर्मल प्रेशर के साथ शेड कर रहा हूँ। रियल टाइम में मुझे इसको ड्रॉ करने में 1 घंटा लगा था, तो मैं आपको रियल टाइम में नहीं दिखा सकता हूँ, बट इससे भी आप काफ़ी अच्छे से समझ सकते हैं। अब मैं इसको ब्लेंड करने के लिए ब्रश का यूज़ कर रहा हूँ। चारकोल पेंसिल्स ब्रश का यूज़ करके काफ़ी अच्छे से ब्लेंड हो जाती है। बेसिकली हेयर के लिए हमें ब्रश का यूज़ ही करना चाहिए। एक बार तो हमने इसको ब्लेंड कर लिया है। अब मैं इरेजर का यूज़ करके जो भी हाईलाइट है उनको हाईलाइट कर लूँगा। जो भी वाइट हेयर है उनको मैं फोटोग्राफ के अकॉर्डिंग इरेजर का यूज़ करके इरेज करके ड्रॉ करूँगा। पेंसिल इरेजर का भी यूज़ कर सकते हैं आप। मेरा टोम्बो जीरो इरेजर की जो रिफिल है वो ख़त्म हो चुकी है, तो मैं अब पेंसिल इरेजर का यूज़ कर रहा हूँ। टोम्बो जीरो इरेजर ज़्यादा अच्छा है इससे, बट पेंसिल इरेजर को भी हम अच्छे से शार्प करके यूज़ कर सकते हैं। बस आपने अपनी फ़ोटोग्राफ को ऑब्जर्व करना है कि कहाँ पे वाइट हेयर है, कहाँ पे हाईलाइट है, उसके अकॉर्डिंग आपने इरेज करना है। जो भी ऊपर से वाइट वाइट हो रहा है ये मैं इरेजर का यूज़ कर रहा हूँ, कोई वाइट पेंसिल का यूज़ नहीं कर रहा हूँ। अब मैं फिर से सॉफ्ट चारकोल पेंसिल का यूज़ करूँगा जो भी डार्क एरियाज है उनको डार्क करने के लिए। सो मेन बात यह है कि आपको ऑब्जर्व करना है कि कौन सा पार्ट डार्क है, कौन सा पार्ट लाइट है, उसके अकॉर्डिंग आपने ड्रॉ करना है। टाइम इसी में लगता है ऑब्जर्व करके ड्रॉ करने में कि कहाँ पे डार्क है कहाँ पे लाइट है, उसके अकॉर्डिंग एक एक स्ट्रोक्स लगाना पड़ता है हमको, तो उसी में टाइम लगता है और फिर तभी रियलिस्टिक ड्रॉ हो पाता है। आप देख सकते हैं जो भी डार्क एरियाज थे उनको मैंने डार्क कर दिया। अब मैं फिर से ब्रश का यूज़ कर रहा हूँ इसको ब्लेंड करने के लिए कम्प्लीटली।
हल्का सा ब्लेंड करना है बस हमने। तो अब ये ब्लेंड हो चुका है। अब मैं फिर से इरेजर का यूज़ करूँगा और एक एक हेयर को अच्छे से ड्रॉ करूँगा। एक एक हेयर को अच्छे से हाईलाइट करना होता है अपनी फोटोग्राफ के अकॉर्डिंग, उसमें भी बहुत ज़्यादा टाइम लगता है, तो आपके अंदर पेशेंस होना चाहिए। सो गाइस ये वाला पार्ट कंप्लीट हो चुका है। I hope आपको समझ में आ गया होगा। काफ़ी इजी है, अगर आप इसको ट्राई करेंगे तो आपने बस चारकोल पेंसिल का यूज़ करना है और उसमें हाईलाइट ड्रॉ करना है इरेजर का यूज़ करके और ब्लेंड करना है ब्रश का यूज़ करके। ग्रेफाइट से ज़्यादा ईजी है और ज़्यादा डार्क भी है और इसमें शाइन भी नहीं होता है। ये वाला पार्ट तो बहुत ईजी है जो कि मैं अब ड्रॉ कर रहा हूँ। सिंपली लाइट प्रेशर के साथ मैं शेड करता रहूँगा बस। जहाँ पे बीच में थोड़ा डार्क है वहाँ पे मैं थोड़ा प्रेशर का अप्लाई कर दूंगा, बाकी मैं बिल्कुल नॉर्मल प्रेशर के साथ शेड करूँगा इसको। गाइस मैंने इसको शेड कर लिया है। अब मैं इसको ब्रश का यूज़ करके ब्लेंड करूँगा वैसे ही, बस ज़्यादा प्रेशर का अप्लाई नहीं करना, नॉर्मल प्रेशर के साथ ब्रश का यूज़ करके हमने इसको ब्लेंड करना है। अब मैं फिर से इरेजर का यूज़ करके जो भी बीच में हाईलाइट्स हैं उनको इरेज करूँगा। गाइज अब मैं इसी मेथड का यूज़ करके इसको कम्प्लीटली ड्रॉ कर लूँगा। बस हमने ये देखना होता है कि कहाँ पे डार्क है, कहाँ पे लाइट है और कहाँ पे हमने इरेजर का यूज़ करना है, कहाँ पे नहीं करना है। बस यही है कंप्लीट मेथड किसी भी realistic हेयर को ड्रॉ करने का। आपने देखा कि मैंने इसको कम्प्लीटली ड्रॉ कर दिया ओनली एक ही पेंसिल का यूज़ करके, कैमलिन की सॉफ्ट चारकोल पेंसिल का यूज़ करके। और पेपर मैंने वही आइवरी का 210 GSM वाला यूज़ किया है। आप भी इसी तरह से ड्रॉ कर सकते हैं एक ही पेंसिल का यूज़ करके, बस आपने इन्हीं मेथड का यूज़ करना है जो मैंने आपको बताए। सो गाइज I hope ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी तो इसको लाइक कर देना, और अगर आप मेरा चैनल पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि मैं ऐसे ही ट्यूटोरियल्स आपके लिए बनाता रहता हूँ। बहुत मेहनत लगती है कि एक ट्यूटोरियल बनाने में। So thank you so much guys for watching.